शंत कविर्दास जी ने कहा था व्रुख्य कवहून फल भके नदीन संचे नीर परमारत के कार्ने सधून धराशरीर नमस्कार मू उनरुत था बुख्यो जेमती निजन फड़ा भक्ष्याण करे ने नौदी जग्योद्स व्रुख्योच जोड़ा भक्याण करें नहीं लदी जेमती निजन जड़ा निजन व्याभार करें नहीं शे बड़ी साधुव्यक्ती निज्य पाई बन चे नहीं निज्य, सुख, दुख, भला मंद को भूली से परवकार करीचल थाई जिबन जाको आउ जदी से परवकार जदी सिख्यार विकास पाई अन्य कु सिख्या दान करी बा ता रो जम्तिसे अधिक सिख्या लाभ करी पारीव, यह तिरे ता जिवन, जदिसे तिरे से गढ़ी पारीव, से थी पाईं जो माने भी काम करांधी, से माने निश्चेय नमस्य, प्रसंशार पात्र, जन्दिव सेड, एजुकेशन इज सोशियल प्रसेस, एजुकेशन इस ग्रोध, एजुकेशन इस नाट प्रिपरेशन फर लाइफ, एजुकेशन इटसल्फ इस लाइफ, और थाथ आम जिवन रे सिख्यार गुरुत्व, महत्व, एबंग संसारकु उत्तम करिवा पाईं सिख्यार भुमिका ब अहरी बडो कामो छले, निजे डॡक्तर है इतले कण कर थान दे, समाज र सहभा कर थान दे, सिए अन्यमाना को डक्तर है बाक्कू, इंजिनिर है बाक्कू, सह ऩह पिलां को परेप्रस्ताइफा कले, सिए जिये, एमती सिख्यानुष्टान काले, एमती बटें उद्यम कले, जो उत्रे सह सह हजार हजार पिला उपक्रुत ही पारले। सी ये आमों ओडिसारे मध्यो तांकर संस्ता अची। सी उटे जिन्देगी फाउंडेस्टन करीच न्थी। अर्थात अन्यकु भला जिबन दवा पाईं सी उध्यम करीच न्थी। तांकर कलेज होची एबंग तांकर कोचिंग इंस्टिचूट मध्य होची। अपण भाभुतिवे भाई नाको एठी। ताक्कु नाको एपड़े नाको बुलेई बुलेई गोलेई गोलेई गरी कहीं कहुची। सिधा कहुण तमे सिजुक्त अजय बहादूर शिंग को विशवरे कहुच जिए जिन्देगी फाउंडेशन आध्यांत कलेज आकास इस्टिचूट कु सफड़ करीच न्थी। एक दम ठीक था। तेवे आसंतु आजी अजय बहादूर सिंग एबं तांकर सफड़ सिख्या नुष्टान उपरे फोकस करीवा। आरमो करीवा आज रहे साइनमेंट। डक्टर अजय बहादूर सिंग जन्म उणिस बास्तोरी रे अभिभक्त बिहार राज्यर देवखर सहर्रे होई तिला। जहाएबे जार्खन र अंसा। छात्र जिवनरे से खूप मेधाबी थिले। दाक्तर हेवाकु सोपन देखी थिले। घरर चलनी भल थिला। मत्र हटात 1909 रे बापांका किड्नी रोग सबुकीची ओलट-पालट कर द्याला। घरर बडपोहिसाबरे कीशोरा बस्तारे घरदाइत्तो नेवाकु पड़िला। किन्तु जगतर नाथ जगन्नाथंको हटात सोपनरे देखीबा। एबंग परे पुरी मंदिरोरे काले आठाकुरंगा दर्शन कोड़ै तांका जिवनार गतिपथ बदलाई देई थिला। ओडिशाको कर्मभुमिभाबे ग्रहन करीने लेशे। एबे एका आधिक सिख्यानुष्ठान तांका सफ़ड नेत्रुत्त्तवरे चालीची। एबंग अजोध्यारे गोटिये लेखाएं एबंग महाराष्ट्रे चारोटी आकास इंस्ट्रीचूटर फ्रांचाइज को सफ़डभाबे चड़ाव चनती। खाली सेतिकी नुहें तांका होम्टाउन देवगर रे, सेंट जैबियोर हाई स्कूल एबंग बिहार रो पाटना सहर रे प्रती जोगिता मुड़का परिख्या पाइं करतार कोचिंग सेंटर कोली चनती। दक्तर अजय बहादूर सिंग प्रती बर्स सह सह हजार हजार पिला तांका सिख्यानुष्टान माध्यमरे उपकुता है उचनती। लख्या हासल करू चनती। अधांद रे आमको तो फ़रस्ट अचन गागिता मुड़का प्रती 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 बर्दान करती। गरिव मेधाबी चात्र चात्रिंक पाइं उदिष्ट तांक जिन्देगी फाउंडेशन माध्यमरे अर्था भाप एबंग सुजोक पाउनोतिवा स्टुडेन बानां को सप्न पुरण तांको आत्म संतोस दिये बोली से कुहन दी आगोको भुबनेश्वरे का पॉब्लिक स्कूल सा अधिका सिख्या नुष्टान खोली बाको से जोजना रखी चांती तेवे से जाहा हासल करी चांती बा करी पारीवे ताहा के बड़ जगन नाथंक आसिर्बाद बोली से माननती आमें दक्तर अजय भायदूर सिंह एभंग सिख्या खेत्ररे तांकर जो अबदान ता विश्वरे किष्टा जानिले क्वा जाइची? एजुकेशन इस पास्पोर्ट तो दे फुच्या तो तुमारो बिलंग्स तो तो जो प्रिपार फर इट तोड़े अर्थात भला जिबन पाइँ, उत्तम संसार गठन पाइँ, विश्व को सफ़ड करिवा पाइँ, सिख्या हाऊची अपरिहार जिया एपंग सेथी पाइँ, किछिलो को कामो करुचोंदी जक्र अजय भायदूर सिंक भड़या किछिलो को उध्यम करुचोंदी किछी गुरुजोन, किछी सिख्या को, किछी समाज्र सचेतन नागरी को एच्पाइँ, कामो करुचोंदी ताहा आमें मना करी पारिवाने किन्तो तथापी आम भीतुर अनेक एबे भी कुम्भकर्नो निद्रारे सुचोंदी से निद्रा केवे भांगिवा, केवे कामो करिवा से को ता आपणन चुन्ता करूंदू रविंद्र नाटागवा सेट ताहाइस्ट एजुकेशन इस नोट दाट विश्मिरली गिवस इन्फरमेशन बट विच मेक्स वा लाइफ इन हार्मोनी विट ओल एग्जिस्टेंस कहीवा कथा जे सेई सिख़््या र कोणोसी माने नाहीं जहाँ आमकु केवड़ सिख़्ित कराए आमकु केवड़ इन्फरमेशन दिये आमकु केवड़ तथ्य दिये तथ्य उपरे आधर्यत सिख्या संपुर्ण ननुहें बरंग सेई सिख्या जिए आमकु केवड़ श्रुष्टी र स्रेष्ट जिवाई सावरे बंची वापाई सिख्या ताहय है यूँची प्रकृतर सिख्या एबंग एहा कु अनेक मात्र है सफ़ड़ करी चोंती डक्टर अजय भादूर सिंग तांको साव कोथावा वेलकूम निटी प्रोग्राम सर आपने डक्टर बनना चाहते थे आप पर जिन्दगी में ऐसे हालाता है कि आप बन नहीं पाए कभी कि लगता है नहीं मेरे हिस्से का जो मिलना था वो नहीं मिल पाया कि अभी लग रहे एक खुदा तेरा हर फैसला अब मुझे मनजूर है क्योंकि जिन्दगी के उतार चड़ाओं में जब तकलीबे का बादल मटराती है तो लोगों पता नहीं होता है वो तूटने लगते हैं लेकिन मैं तो यही कहूंगा कि उपर वाले ने जगनात महापरव किरपा से मैं तूटा नहीं मैं जूटा हूँ जोडता जा रहा हूँ जोडता जा रहा हूँ और इस जोडने के कड़ी में मैं भले ही डॉक्टर नहीं बन पाया साथ मैं डॉक्टर बनता तो हजारों जिन्दगिया बचा पाता लेकिन आज हमारे सेक्डों हजारों बच्चे डॉक्टर बने जो लाको करोडों जिन्दगी बचा पा रहे हैं इससे बड़ी खुजी की बात और कुछ नहीं होगी पीता जी को क्या होता है उस वक्त आप का फाइनल से क्राइसिस था हमने सुना है कहते हैं न कि मुश्किले आती है चली जाती है बट उस मुश्किलें से सीख करके दूसरे के मुश्किलों को हर लेना खर्म कर लेना यही सबसे बड़ी बात होती है तो निश्य तो उसे जब मैं प्लस टू में पढ़ने के बाद जब मेडिकल का कोचिंग कर रहा था पिता के डॉक्टर बनने के सपनों को पूरा कर रहा था उस टाइम अचानक हमारे पिता बिमार पढ़ जाते है उनकी किड्नी फेल कर जाती है मेरी कोचिंग डॉक्टर बनने का सपना तूट जाता है और उनके इलाज में जूड जाते है ठीक, छे मैने पहले अपने बड़ी सिस्टर की साधी हुई थी और उनकी साधी एक इंजिनियर से अच्छे परिवार में हुई अब एक मातर धे था पिता को कि मुझे डॉक्टर बनाना है लेकिन पता नहीं इस स्वर को ये मंजूर नहीं था और उन्होंने उनके डॉक्टर के सरण में ले लिया अब पिता के इलाज कराने में सब कुछ समाप्त हो जाता है इभन की जमीन, जायदाद, लोगों के साथ करजे लेना पड़ता है और जब इतना भी उनके इलाज के खर्चों को पूरा नहीं कर पाता है तो जिस घर में मैं रहता था उस घर को भी आधा गिर्वी में डालने पड़ते है तो लेकिन संघर्स किया, जब मुझे कोई चारा नहीं दिखाई दिया तब मैंने देवगर के स्रावनी मेले में चाय और सरबत के दुकान से अपनी केरियर की सुरुबात किया और वहीं से संघर्स करता रहा, मैं वो तमाम काम करता था जहां से पैसे अर्ण कर पाए और अंतरता मुझे आज को इतियास है अभी आपको किसे ने लेकिन सुझाब दिया कि जिंदे की फांडेशन आप सुरू करो दूसरों कोई सहायता करो जब आपने पास्ट के तरब जाएंगे तो आपको अपना पास्ट ही आपको सबक सिखाता है और कुछ करने के लिए प्रेडित करता है मैं पैसो कोई होड में चला गया क्योंकि पहले तो पिता को बचाने का होड था वहां मैं सक्सेस किया फिर होम टूशन से गुरूब टूशन मैं कम से कम पांच हजार से जज़ादा डौक्टर अभी तक बना पाया लेकिन एक दिन अचानक जब मैं जगणात महापरभू का दरसन करके पूरी से लौट रहा था तो मैं देखता हूँ कि एक छोटी सी बच्ची वो मुझे दीब की बत्ती बेच रही थी और माला बेच रही थी जब मैंने मना किया तो अचानक देखा उसने बोला कि अंकर प्लीज ले लो या जैसे जो पैसे आप दोगे मैं उसे खाने के लिए चली जाओंगी और उसके बाद मैं पढ़ाई में लग जाओंगी अचानक मैं देखा तो उसके बाए हाथ में एक ऐसी बर्मा की किताब थी या देख करके मैं बहुत भाविभल हो गया मुझे वो तमाम दिन याद आने लगे क्योंकि मेरी भी कोचिंग की पढ़ाई 12 के बाद छुट गई थी जब मैं उस बच्ची से बात किया तो पता चलता है कि वो 12 सरकारी स्कूल से करी है मैंने पूछा क्या तुम डॉक्टर ब पाती हो लेकिन मैं पढ़ती बहुत कई एक ऐसी उन्होंने दास्तान सुनाई कि कई एक दीन भी भूखे रहते हैं लेकिन इसके बावजुद भी उसका डॉक्टर बनने का भूख खत्म नहीं होता या जब सुनकर कि मैं वापस भूनेश्वर आता हूं तो मैं परिशान हो जाता हूं दो दिन सो नहीं पाता और अंततह मैं सोचता हूं अपने जिन्दगी के उतार चड़ाओ को देखता हूं तो मुझे लगता है कि नहीं आज वो दिन आ गया है कि मैं ऐसे अपने जैसे गरीब लाचार और बेबस बच्चों को जो डॉक्टर बढ़ने का सपना दे हम आप जिस फिल्ड में हैं जीतना चाहते पर किसी की जिन्दगी जीतना हर किसी के बस की बात नहीं होती बस इसी सोच के साथ उस बच्ची को मैं पहला इस फॉंडेशन में लेता हूं उसको रहने खा खाने पीने का पड़ाई लिखाई का बेवस्था देता हूं और उसके के बिभिन मेडिकल कॉलेज में पड़ करके डॉक्टर बढ़ने के आप अपने बच्चों को भी जो यहां पर ट्रणिंग लेते हैं या यह में कोचिंग लेते हैं उनको सलावी आपकी बढ़िया है विन बेक अदफ लाइफ लाइफ विकाम गुड डॉक्टर यह लाइन द अदिसा को कर्म हमी क्यों बनाया आपने बहुत ही अच्छा कोश्चंस है और यह मैंने सच मुछ दिल से बनाया क्योंकि दिल हमेशा कहती रही कि मैं देवघर में जर्म लिया और मैं एक बार है हैद्राबाद अपने सिस्टर के पास जा रहा था मुझे टिकट नहीं मिला औ और जब मैं जगनात महापरभू का दर्संग किया तो मुझे उस इस चगल का टाइम 93-94 का याद आ गया जिस टाइम मैं बच्चों को पढ़ाता था और एक बेड़ में करता था अचानक मैं इस तरीके से काला जैसा एक लोगों का देखा सपना में देखा और वही चीज मैं यहां पर आकर के जगनात महापरभू को देखा मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कि क्या हो गया मेरे अंदर कि मेरे पाउं यहां से बाहर नहीं जा रहे थे मैं यहां से दो दिन के बाद चला तो गया लेकिन मेरा दिमाग पूरी तरीके से यहां के लिए ही रा गया और मैं ह अकास के जो चेर्मेन हैं, उन्होंने अचानक मुझे फोन किया कि अजय मैं कल भुनेश्वर का फ्रेंचाइजी किसी के साथ साइन कर रहा हूँ. और मैंने कहा सर भुनेश्वर? तो ये इस तरीके का आश्चेट चीज सुन करके उन्होंने बोला क्या बात है? और जब उन्हें मेरी सारी बातों को सुना तो बोला कल मैं उसे टालता हूँ. और शायद मुझे मालूम नहीं था कि जगनात महापर्भू इतना बड़ा उपहार मुझे दे देंगे और मुझे हमेशा के लिए अपने पास बूला. जगनात जी के विश्वास के अलावा आप अपने ब्रांड को भी बढ़या प्रोमोड करते हैं. युगरा सिंग छे चेक्क्या मारने वाले स्टुरण ब्रोड को 2000 साथ बिश्यो कपे मारने वाले जुगरा सिंग भी आपकी ब्रांड प्रोमोड किये हैं. रेगुलरी आप करते हैं is it a well-planned marketing strategy sir मैं तो यही सोचता हूं कि इस वर मुझे वो सक्ति दे कि मैं आज का काम आज ही आज पूरा करो यदि पूरा नहीं होता है तो रात का खाना मत खाओ यह जो चीजी है ना यह सब कुछ बदल दिया मेरे हां और मैं समझता हूं कि आज जो रिजल्ट उड़ी सा का आप देख पा रहे है इतना अच्छा रिजल्ट देख पा रहे है वो भी साथ इस चोटे से आज फिनिश करो तो जो जोस और जजबा हमारे बच्चों के अंदर में आता है टीचर्स के अंदर में आता है वो सब कुछ बदल देता है तो मार्केटिंग तो हमारे बच्चे ही कर देते है क्योंकि सक्सेसी मार्केटिंग का मूल मंत्र भी होता है आनंद कुमार जी की जो सुपर थार्टी मुवी जिसमें हिरितिक प्रश्वर इंजी ने काम किया था कि उसमें कहानी कितनी है सचाई कितनी है देखे जैसा मैं आनंद कुमार जी को बहुत पहले से जानता हूं 1998 से जानता हूं तो मैंने देखा है कि उस व्यक्ति के अंदर में सुरू से ही एक डिफरेंट चीज था एक डिफरेंट औरा था और वो भी वैक्ति मतलब ऐसे थे कि उनके मैथमेटिक्स में जादू था बच्चे उमर पढ़ते थे और हाला तो ऐसी होती थी कि रात रात भर में उनका एडमिशन का एनॉन्स करते थे पूरी रात में वो एडमिशन क्लोज करते थे बारा घंटा रात के बारा बज़े से लेकर के बारा एक दो बज़े तक उनका एडमिशन क्लोज हो जाता था हजारों बच्चे आ जाते थे लेकिन उन तमाम चीजों को धीरे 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 उन्होंने छोड़ दिया और फिर ऐसे बच्चों के तलास में चले गया जैसा कि आपने देखा और गरीब असहाय बच्चों का उन्होंने सुपर्थक्टी को बनाया और उसको उन्होंने हिट कराया जो सब के सामने है तो जहां तक मैं जानता हूं कि 90% तो बिल्कुल सही चीजों को पिक्चर में दिखा गया है और 10% कुछ ऐसा होता है यदि पिक्चर नाटक नहीं करेंगे तो लोगों को अच्छा नहीं लगेगा बस यही चीज नहीं आप न देखेंगे उडिसा में भी देखेंगे 30-50, 100-100 लोगों ने कर दिया बट मेरी चुकी स्टोरी मैं डॉक्टर बनना चाहता था मैंने डॉक्टर बनाने का जजबा आया मैं डॉक्टर बनाने के क्रम में जूड़ गया करोना में ओनलाइन क्लासेस चालुत है आपकी इंस्टिट के भी ओफलाइन क्लासेस लेकिन बंध थी एकदम तो बच्चों को कितना नुक्षन हुआ और उसका भरपाई कैसे करेंगे इंस्टिटूट काता है ना सोच बदलो देश बदलो तो सोच है कि हम ओफलाइन और ओन टीवी देखा चुकि काम नहीं थे लेकिन मुझे चार-पांच दिन में समझ में आ गया कि मुझे करना क्या है और उसके बाद से मैं ओनलाइन के तरफ चला गया और ये पहला पूरे उडिशा में आकास इंस्टिट ही ऐसी है जो ओनलाइन की बिवस्था लोगों के अंदर म मने बच्चों के बीच में डाल दिया मुझे लगता है कि बहुत नुकसान नहीं हुआ बहुत नुकसान नहीं हुआ और रिजल्ट भी बताता है कि बच्चों को बहुत तकलीफ नहीं हुई है धन्यबाद डेक्टर एवी सिंग् पाई थां थी कि नहीं ता कही पारुनी स्पष्ट बादी यभं उध्यम करीछंधी उध्यम करूचंधी आमें सिख्या कथा कहुचे तवे सिख्यानुस्टान कोण प्रक्क्षतरे आलकेप बड़े बढ़े हां कथा कहितले अनीप्लेस ताट एनीवन केन लॉन संथिं यू सिख्या पाई आपणा खोला मनरे ताव ग्रहन करूचंधी आपणा कर सिख्या नुस्टान सेटी आपणा कर सिख्या आरम होची आमें देखिले ड़क्टर एभी सिंग केम्ती तांका जीवन कथा कहुचे ले शे केम्ती निजो कष्टकु फुली अन्यमान को सफ़ड करीच सिख्या विट्या देखेए परिवे यवञगा जो मनरे रास्तार कुष्ट जानी चंथी सेमाने जोदी ठीक थिवे ताहले फिला निश्च्या आगोकु बढ़िवे यवगउता आगोकु सेमाने उत्तम वहारी परिवे समाज पाई समानको अवधान रहिवा शेती पाइं सास्तर कोईची अज्ञान तेमिरांधश्य ज्यानां जन सलाकाया चक्ष्योर निर्मिता इंगे नं तस्मेश्री गुरवे नम गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णुम, गुरु देव अमहेश्वरंग, गुरु साख्यात अंपरां ब्रह्मां तस्मेश्री गुरवे नम चुत पाढ़ी, कौन आपण माने पिलांको अधिक ध्याना दियोंदी, काहें कि आपण को पिला अन्यमानांको भीन्दा? नमस्कार, आमरो आध्यान्थ हायर सकेंडरी स्कूल रे पिला माननको पाइं सिख्या सहिता, साय डिसिप्लिन एबं स्वच्छता, एबं सेमाननकरो मोटो रहितिवा जो लाइफ रे किछे आगोगू बढ़िवा पाइं, ता अपर हीं मुख्यता धाना दिया जै आध्यान्थ हायर सकेंडरी स्कूल रे पिला माननको केबलो जे प्लस्टू सायंस नुए तांक सहिता, सेमाननकरो जो लाइफ रे एम अची, मेडिकाल, किमबा एंजिनेरिंग रो कोचिंग, जोटके आकासरू, दुई बर्स सहिता कोचिंग दिया जै आध्या को अबासिको विद्यालो एठरे संपुर्णभावे पिला स्कूल भितरे रूहन्ती, सेमाननकरो स्वास्त्य अबस्ता, सेमाननकरो रहिबा, खाईबा, एबम, खेड़कुद्रो उपरे विसेश्वी ध्यानो दिया जै आपनों जो जिन्देगी फार्मडेशन नो जो पिला अच्छोंती, आउ साध्रानो पिला, सेमाननकरो भित्तरे, आपनों तोले सेमानने इनिसेल स्टेजरे आशंती, किछी फरक देखी चोंती कि ना नाई सभु पिला प्राय समान आउ सेमाननको प्रतिभामंद्यो समान, अच्छोंती अच्छोंती शेखी प्रतिभामंद्यो समी ऐध्योंती, आज सेमाननको जो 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 फिला आउ सेमानन को प्रतिभामंद्यो समास्तो बयवस्ता भी करीचू जिन्देगी फाउंडेशन पिलामेरामी जो उद्ध्यसरे आमरो चेर्मेन सार डाक्टर एवी सिंग जो उद्ध्यसरे पिलामानंको रोष्चान दियांती कि सेमाने जेमती निजोरो ए मेडिकाल कु पाई पारीवे सेथिपाई सेमानंको कु गोंटिन्यूस कोचिंग एवाम काईडेंस मिली थाए एई सबु व्यवस्थाफितेर रहिबादरा पिलामाने कोटे मनरे आसा सहितो कोटे दुरुड़ विश्वास भी जनमे कि हां आमे भी किछी करी पारीवू आमे भी किछी करी पारीवू ताही होची आपणंको सफ़ल तार मुड़ मंत्र एवां पिलामानंको मध्य सेई भरसा तांको सेई सिख्छा देई आस्चोंदी आमे आसा करियो आपनमाने आगोकू आहरी यही बड़ी आपनंको उद्यां जारी रकोंतु आहरी अधिक पिला आपनंको द्वारा उपकृत होंतु दन्यबाद सृता पैड़ी आध्यांत स्कूल यदेगे हैर सेकेंड़ स्कूल सेटी हुजी करना दूल प्लाटफर्म पिला पठापड़ांती जहेत्तु आध्यांत हैर सेकेंड़ स्कूल आकास कोचिंग सोईतो टाया पोछिए तेनु एठी गुटे हुजी करना कॉम्पीटेक्टिव बातापड़न आमे सुष्टी करू और ताट डे वान रू आमरो पिलामाने बोड सोईतो मेरिकाल और आयाएटी कोचिंग या सबने सिस्टोमेटिक वेरे निया हन्ती मिन्ती स्टुदेंट्स आवर कोलेज आर अलसा पार आकास इंस्टीट आजे में Dr. Ajay Bahadur Singh एभंग तांकर टीम केम्ती सिख्या खेत्रे उद्ध्रे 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 पारुचंदी से विशरे किस्टा जानिले Nelson Mandela उड़े बढ़िया कथा कोई तिले से कोई तिले एजुकेशन इस दे मोस्ट पावरफुल वेपन फिच यू कन यूज तो चेंज दी वॉर्ड और थाच सिख्या सबसे सक्तिशाली हती आ रहे इसे आप दुनिया बदलने के लिए प्रयोक कर सकते है सिख्या सबुठारू बड़ी सक्तिशाली अस्त्र जहा माध्यमरे ए दुनियारे अनेक परिवर्तन अनाजाई पारिव एक ता ठीक की भूल आपने चिन्ता करन दु एबं के बे आपने को कुम्भकर्ण निद्रा भांगी आपने उद्ध्यम करिवे सेकता मध्य सिधांत करन दु निस्पत्ति नियोंतु एबं जेते सिग्रा निस्पत्ति नेवे से कामा मध्य आरामब करन दु किन्तु भुलिवेनी मेके नोड़ी सा स्कोप्सेन चालेंजेस टीम रो प्रतिटी उद्ध्यमस जोडियेवाको आजी पाएं किन्तु नमस्कार जय जगन्नात